हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे YouTube channel Vivek dance vlog में आपका फिर से स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, मस्त होंगे और अपने काम में बिल्कुल व्यस्त होंगे। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि Bihar police का, Bihar police exam का रिटर्न का डेट आ गया है। और इसमें भी मैं आपको बता दूं, एक मिनट, इसमें भी मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे मतलब लड़कों को कंफ्यूज हो रहा है कि डेट फेक है या सही है। मतलब लड़के विश्वास नहीं कर पा रहे हैं, कोई बोल रहा है सही है, कोई बोल रहा है गलत न्यूज है, ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी तक आया नहीं है, मतलब वगैरह वगैरह बहुत तरह के बातें हो रही हैं। और यूट्यूब पर भी आप लोगों ने वीडियो देखा होगा तो मतलब कोई सही बता रहा है और कोई गलत बता रहा है, और सब जिसका जो अपना जिसको जितना समझ में आ रहा है उतना मतलब आपको बता रहा है। और दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूँ, आपको बता दूँ एक बात कि मैंने आज से तीन चार दिन पहले एक वीडियो बनाया था Bihar police पर, उसको एक मतलब बात बोला था कि Bihar police के एग्जाम का डेट आपका बहुत ही जल्द जारी होने वाला है और एग्जाम डेट मतलब अभी इलेक्शन जैसे ही ख़त्म होगा आपका एग्जाम डेट आ जाएगा। पर एक बात जान लीजिए कि इलेक्शन ख़त्म भी नहीं हुआ, लगभग तीन या चार चरण हुआ है और इलेक्शन ख़त्म होने में बीस दिन टाइम है, बीस से पच्चीस दिन, तो फिर भी डेट आ गया। मतलब डेट आ गया तो मेरे कहने का मतलब यह है कि मतलब बहुत लड़के को विश्वास नहीं हो रहा है कि डेट सही है गलत है, समझें। जब शुरू भर शुरू सा जब मतलब मेरे पास ही मैसेज आया तो मैं भी देखा, तो सबसे पहले मैं इस मतलब इस न्यूज़ पर मैं विश्वास नहीं किया। मैं सबसे पहले भी Bihar police के ऑफिशियल वेबसाइट पर उसका ऑफिशियल वेबसाइट खोला और उस पर देखा, उस पर देखा जब मैं तो देखा कि कोई भी सूचना अभी तक नहीं आई है। यहाँ तक आज तक भी मैं देखा तो कोई सूचना नहीं आई है। लगभग इस डेट को आए हुए दो दिन हो गए, अभी तक कोई सूचना आई नहीं। मतलब कल आया और आज आज कल दो, दो दिन हो गए और अभी तक कोई सूचना आई नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको बताया था कि अगस्त में आपका एग्जाम हर हाल में किसी हाल में होगा तो होगा, जुलाई के लास्ट और अगस्त में एकदम आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा। मैं आपको बताया था कि जाके देख लीजिएगा, तीन दिन पहले वीडियो में आपको बोला था कि जुलाई के लास्ट बीस पच्चीस तारीख तक आपके हाथ में एडमिट कार्ड हो जाएंगे Bihar police का। ये बात मैंने एकदम हंड्रेड परसेंट बोला था, अगर विश्वास नहीं तो जाकर मेरे तीन चार दिन पहले जो वीडियो बनाया था उस पर जाकर देख लीजिएगा। मैं आपके बोला था कि बीस पच्चीस जुलाई तक आपके हाथ में Bihar police का Admit card आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। और आ, मेन बात यह है, सही बात है एक जवाब कि जो मैं बोला वही हुआ। और जो ये डेट निकला हुआ है दोस्तों, ये जो Bihar police का डेट निकला हुआ है एकदम हंड्रेड टेन परसेंट सही है। भले ही ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया हो, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये जो न्यूज़ है एकदम हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है दोस्तों। ये सात तारीख लगभग अगस्त में आपका सात तारीख से एग्जाम है और लगभग अब मेरे को तो याद नहीं याद नहीं है कि सात पाली में एग्जाम होने वाला है, डेट याद नहीं है, सात चौदह सौ सही कुछ है। और आपका मतलब एग्जाम हंड्रेड परसेंट होगा, जो डेट निकला गया है इसी डेट पर होगा। और एडमिट कार्ड आपका देखिएगा 25 जुलाई तक, 25 से 26 जुलाई, 25 और 30 जुलाई के बीच में आपका मतलब एडमिट कार्ड 15 दिन पहले आता है। आपको 25 जुलाई तक आपका एडमिट कार्ड आपके पास हाथ में होगा। और साथ और एक बात और आपको मैं बोला था कि इस बार धांधली का बिल्कुल भी सवाल ही उत्पन्न नहीं हो रहा है। तो दोस्तों जब आप एक बात गैर दिमाग लगा के सोचिएगा कि अगर सरकार सात पाली में एग्जाम ले रही है और एक पाली में लगभग दो सवा दो लाख लड़के एग्जाम देंगे, लगभग मान लीजिए हाँ अढ़ाई लाख के आसपास लड़के एग्जाम देंगे, अट्ठारह लाख लड़कों का एडमिट कार्ड जारी हुआ है और फिर से अट्ठारह लाख लड़कों का जारी होगा और एक एक पाली में अढ़ाई लाख लड़के एग्जाम देंगे और एक ही पाली में होगा, सेकंड पाली में तो है नहीं, ये बात आपको ही पता होगा, न्यूज में आपको मिल ही गया होगा। तो दोस्तों इतना जान लीजिए कि इस बार धांधली मतलब बिल्कुल नहीं होना है, इस बार बिल्कुल साफ सुथरा एग्जाम होगा। ये गाना सुने ना, साफ सुथरा वाला, तो ठीक है दोस्तों उसी तरह मैं बोल रहा हूँ, इस बार एग्जाम जो होगा बिल्कुल साफ सुथरा होगा, एकदम कदाचार मुक्त होगा। इसलिए आपके पास दो से अढ़ाई महीना अभी समय है, अपने तैयारी में लग जाइए। और बात रहा E W S N C L का, तो उसके चक्कर में अभी बिल्कुल भी मत पड़िए। ई डब्ल्यू एस और एन सी एल के चक्कर में मत पड़िएगा, और उसके चक्कर में पड़िएगा तो फिर रिटर्न ही नहीं निकल पाएगा और एग्जाम ही जब क्वालिफाई नहीं कीजिएगा आप तो उसका तो मतलब बहुत दूर का बात है। अभी जो आगे में आया उसको ना देखिएगा कि जो बाद में आने वाला उसको देखिएगा, जो हाथ में आगा आगे में खाना परोसा गया है पहले उसको ना खाइएगा आप, बाद में ना सोचिएगा कि क्या खाएंगे हम। तो इसलिए आपका एग्जाम डेट आ गया है, बिल्कुल दो से अढ़ाई महीने का समय बचा है, बिल्कुल एकदम जम के तैयारी कीजिए, दिन रात एक कीजिए और एकदम सरकारी नौकरी का मुहर मार दीजिए चौबीस में। ठीक है दोस्तों, एक बार मैं एक बात और आपको बोल दे रहा हूँ कि जो डेट है बिल्कुल सही है और 25 जुलाई तक आपके पास एडमिट कार्ड आ जाएगा, ये देख लीजिएगा। और आपका फिर अगस्त में एग्जाम है आठवां महीने में, तो बस अपने तैयारी में लग जाइए। ठीक है दोस्तों, बाकी अगर टाइम आपको मिल रहा है तो फिजिकल कर भी सोचिए, मतलब फिजिकल जो रनिंग होता है उसका भी सुबह सुबह ग्राउंड पे जाइए, चार बजे पाँच बजे भोर में जाइए अपना ग्राउंड पे, धीरे धीरे मतलब एक राउंड दो राउंड धीरे धीरे अपना थोड़ा बहुत दौड़ा कीजिए, ताकि मतलब हैबिट में हैबिट रहे रनिंग में और अपना तैयारी में लगे। और उसके बाद आइए खाना वाना खा के दो घंटा पढ़ के फिर दोपहर में सो भी जाइए दो चार घंटा, क्योंकि रनिंग करने के बाद शरीर बहुत थकावट हो जाती है, एनर्जी डाउन हो जाता है, तो एनर्जी को वापस लाने के लिए नींद बहुत ज़रूरी है। दोपहर में भी दो से तीन घंटा कोशिश कीजिएगा सोने का, अगर दौड़ने जाते हैं तब, नहीं दौड़ने जा रहे हैं तो फिर बिल्कुल मत सोइए, बिल्कुल एकदम पढ़िए, एकदम लगा दीजिए। ठीक है दोस्तों, और बाकी सब ठीक है, जो मैं बोला वही हुआ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।